छत्तीसगढ़ को नया मुख्यमंत्री मिल गया है। एक ऐसा नेता जिसने सड़क से लेकर सदन तक लड़ाई लड़ी, एक ऐसा नेता जिसे यहां किसान पुत्र के नाम से जाना जाता है, और एक ऐसा नेता जिसके साथ कई विवाद जुड़ा, लेकिन आखिरकार वो पहुंच गए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री की कुर्सी में। मैं बात कर रहा हूं भूपेश बघेल जी की। सर, पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई, आप छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री।
बहुत बहुत धन्यवाद और एबीपी परिवार को धन्यवाद देता हूं, बधाई देता हूं।
सर, हर तरह की बात हो रही है, घोषणा पत्र की बात हो रही है, कैसे पूरा करेंगे इसकी बात हो रही है, लेकिन जो सबसे ज्यादा आम चर्चा में एक बातचीत है वो आपके आक्रामकता को लेकर हो रही है, क्योंकि विधानसभा में जो आपकी शैली थी उसको देख के हर कोई ये कह रहा है कि ये तो बहुत आक्रामक मुख्यमंत्री बन गए।
देखिए, जहां तक घोषणा पत्र की बात है, हम लोगों ने जो बनाया है वो बहुत व्यवहारिक घोषणा पत्र बनाया है और घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष तत्कालीन हमारे सीएलपी लीडर थे और अभी बहुत ही हमारे वरिष्ठ राजनेता T.S Singh Deo जी ने बनाया, उसके घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष थे, उनको हम पूरा करेंगे। ऐसी कोई बात हम लोगों ने नहीं कही है जिसे हम पूरा नहीं कर सकते, जुमलाबाजी नहीं है। आज ही हम लोग उसको, आज पहली कैबिनेट होगी और कैबिनेट में ही उसको आदेश जारी करेंगे। जो ऋण माफी का मामला है, जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो घोषणा की है, उसे हम आज ही उसका आदेश जारी कर देंगे। दूसरी बात आक्रामकता की बात है। आक्रामक किस मामले में हुए? जब जनता के साथ अन्याय हुआ, किसानों के साथ अन्याय हुआ, छोटी सी नसबंदी में तेरह-तेरह महिलाओं की मौत हो जाती है, तो यदि सरकार वहां काम नहीं करती तो निश्चित गुस्सा आना स्वाभाविक है। जो संविधान है, जो कानून है, जो नियम है, उसका पालन ही सरकार नहीं कर रही थी, तो इसलिए आक्रामक होना जरूरी था। आज भूमिका बदल गई है। आज हमारी भूमिका है सबको साथ में लेके चलना, कानून का पालन कराना, छत्तीसगढ़ की जनता के हितों का ध्यान रखना। अब भूमिका बदली हुई है तो निश्चित रूप से वो जो ऊर्जा आक्रमण में लगता था वो ऊर्जा अब निर्माण में लगेगा।
सर, एक सवाल और, अधिकारियों के अंदर भी एक डर का वातावरण है कि आखिर जिस तरह की शैली उन्होंने आपकी देखी है विधानसभा में, तो कहीं अधिकारियों का पर तो कोई खतरा नहीं है? और किस तरह के अधिकारियों पर खतरा है अगर है तो?
सीधी सी बात है, जो ईमानदार हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, जो अपने दायित्वों का निर्वहन कर रहे हैं, मैं समझता हूं उन अधिकारियों में तो बहुत प्रसन्नता है। डरे हुए वो लोग हैं जो भ्रष्ट हैं, जो किसी व्यक्ति विशेष के प्रति उसकी निष्ठा रही है, वो लोग डरे हुए हैं और उनका डरना लाजमी भी है। वो जो भ्रष्ट अधिकारी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, लेकिन जो ईमानदार है, जो मेहनत कश है, उसको पूरा संरक्षण मिलेगा।
सर, एक बात आपने कही थी जिस दिन नतीजे आए थे कि छत्तीसगढ़ में एक सीएम थे, एक सुपर सीएम थे, ये सुपर सीएम कौन थे?
सुपर सीएम अब इस्तीफा देके दे चुके हैं, संविदा में थे, नाम लेना मैं उचित नहीं समझता और सब जानते हैं कि पूरे सिस्टम को वो हाईजेक कर लिए थे, पूरे अधिकारी उससे डरते थे, सारे मंत्री उससे खौफ खाते थे और पूरा सेंट्रलाइज कर लिया था पावर को। और इस कारण से जो, जो सबसे बड़ी हार हुई है उसमें एक कारण ये भी था।
सर, दूसरा ये कि T.S Singh Deo जिनका नाम मुख्यमंत्री के रेस में चल रहा था और बाद में आपके नाम की घोषणा हो गई, उनके अंदर की जो नाराजगी होगी, कैसे मंत्रिमंडल में आप लोग सामंजस्य बिठाएँगे और कैसे मनाएँगे और कैसे पाँच साल चलाएँगे? चुनौती नहीं है आपको, नहीं लगता?
देखिए, जहाँ तक के हम लोगों में काम करने की जो शैली रही है और हम लोग लंबे समय से काम कर रहे हैं, सन 2000 से मिल के काम कर रहे हैं, हम लोगों में कभी विवाद नहीं रहा। ये बात सही है कि आदमी अपने लिए प्रयास करता है, कोई भी व्यक्ति हो प्रयास करेगा और किया भी। जिस प्रकार से विधानसभा के चुनाव में बहुत सारे साथी हमारे टिकट के लिए दावेदारी कर रहे थे, टिकट वितरण होने के बाद अधिकांश लोग पार्टी के हित में काम किए, नाराजगी दूर हो गई, हम लोग मिल बैठ के बात किए, उनसे दूर कर लिए। उसी प्रकार से थोड़ी भी यदि नाराजगी, मैं नहीं समझता कि T.S Singh Deo जी मजे हुए राजनेता हैं, सारे चीज़ को समझते हैं और हम लोगों के बीच में कोई विवाद ना T.S Singh Deo से, ना ताम्रध्वज साहू जी से, ना अन्य कोई वरिष्ठ नेता से होगी, क्योंकि सब लोग आ, आ, समझते हैं इस चीज़ों को और हम लोगों में मैं नहीं समझता कोई, कोई किसी प्रकार का कोई आगे चल के कोई विवाद होगा। और अभी मैं समझता हूँ कि हम लोग कल भी बैठे थे, परसों भी बैठे थे, साथ में रहे हैं और आगे भी हम लोग साथ में मिल के काम करना है। तो सबका उद्देश्य छत्तीसगढ़ का भला करना है, छत्तीसगढ़ के हितों को ध्यान में रखना है। तो और हम लोग लगातार साथ में कम, काम करते रहे हैं, तो वो मुझे जानते हैं, मैं उनको जानता हूँ।
सर, एक बात और, किसान पुत्र, माटी पुत्र और ठेठ छत्तीसगढ़ी के रूप में आपको देखा जा रहा है, तो मुख्यमंत्री कैसा होगा? जो पूर्व मुख्यमंत्री थे उस तरह का पूरा आभा मंडल होगा, या तो फिर जिस तरह से देखा जा रहा है कि किसान पुत्र, माटी पुत्र, उसी तरह से भूपेश बघेल जी जो है जनता के सामने जाएँगे?
मैं बिल्कुल एक आम छत्तीसगढ़िया जो होते हैं, छत्तीसगढ़ के लोग बहुत सीधे सरल आ, और अपनी बात कहने वाले होते हैं।
आ, मैं भी उसमें से एक हूँ और मैं समझता हूँ कि यही हमारी छत्तीसगढ़ की पहचान है कि शांतिपूर्वक रहना और भाईचारा के साथ रहना, सबसे संबंध बना के रहना, ये छत्तीसगढ़ की अपनी परंपरा है और उस परंपरा को आगे और बढ़ाना है।
ये सबको पता है कि आपका परिवार जो है वो भी जांच के लिए गया, आपकी एक एक इंच जमीन नपवाई गई, आप जेल गए, अंदर प्रतिशोध नहीं है?
बिल्कुल नहीं है। जिस कलेक्टर ने आदेश जारी किया, आज तीन दिन से मेरे घर में वो बैठे हुए हैं, मैंने उनसे एक शब्द भी नहीं कहा, न उन्हें कोई अपमानित करने की कोशिश की। वो अपनी भूमिका जो शासन ने किया था, जो मुख्यमंत्री उस समय जो थे उन्होंने निर्देश किया, इस कारण से उन्होंने कार्रवाई की। हालांकि वो अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाके किए, लेकिन मैं किसी, इसीलिए मैं कहता हूँ अधिकारी को अपनी जो संविधान में जो दायित्व मिला है उसका निर्वहन करना चाहिए। किसी को खुश करने के लिए आ, कोई काम नहीं करना चाहिए। मेरे अंदर कोई प्रतिशोध नहीं है। मेरा जो प्रतिशोध है वो छत्तीसगढ़ के साथ जो अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, उनके खिलाफ है। जो यहाँ शोषण है, अत्याचार है, भोले भाले लोगों को जो लूटने की कोशिश कर रहे हैं, उसको छलने की कोशिश कर रहे हैं, उनको जो अधिकार है वो नहीं मिल पा रहा है, उनके खिलाफ आक्रोश है।
आपकी मेहनत से या कांग्रेस पार्टी को जो जनादेश मिला उसके आधार पर अजीत जोगी जो तीसरी ताकत के रूप में यहां उभरने की कोशिश कर रहे थे, उनकी तो भूमिका ही खत्म हो गई, उनसे कैसे रिश्ते रहेंगे आपके?
देखिए, उनको ये गलतफहमी थी कि कांग्रेस मेरे द्वारा चलता है, जो जनाधार है वो मेरा है, जबकि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का आधार है और यहाँ दो दलीय व्यवस्था शुरू से रही है। जो राष्ट्रीय दल है उसके उनके साथ जुड़े हुए रहे हैं और वो जो गलतफहमी है ये विधानसभा में दूर हो गया। यहाँ जो कुछ भी है वो कांग्रेस का है, कांग्रेस के संगठन का है। किसी भी राजनेता के भ्रम नहीं रहना चाहिए कि यहाँ उसका जनाधार है। ये जो आधार है वो कांग्रेस पार्टी का आधार है।
अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी बात जो है, एक आक्रामक भूपेश बघेल पीछे छूट रहे हैं और एक कुल मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ को मिल रहे हैं। क्या ये आश्वासन आप ABP News के माध्यम से छत्तीसगढ़ की जनता को देना चाहते हैं?
मैं भरपूर स्नेह प्यार यहाँ की जनता को दूंगा और जो ऊर्जा है उसको निर्माण कार्य में लगा लगाने का काम करूंगा और जहां कोई गलत करेगा तो समझ लीजिए कि उनके खिलाफ मेरी जो भूमिका है वो वही रहेगी। कोई अन्याय अत्याचार करने की कोशिश करेगा तो उसके साथ तो व्यवहार वही होगा।
चुनौतियां क्या हैं आपके लिए?
चुनौती बड़ी है। ये जो पंद्रह साल से जो व्यवस्था को छिन्न भिन्न कर दिया गया है, संवैधानिक ढांचा को कमजोर करने की कोशिश करके व्यक्ति आधारित हो गया है, इसे फिर से जनोन्मुखी बनाने की आवश्यकता है, जनता के प्रति जवाबदेह बनाने की आवश्यकता है और सबसे मिलजुल के छत्तीसगढ़ के विकास करने की आवश्यकता है।
तो ये है भूपेश बघेल, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री। इनकी आक्रामकता के बारे में छत्तीसगढ़ में चर्चा होती है, लेकिन अब वो ABP News के माध्यम से आश्वस्त कर रहे हैं कि अब उन्हें कूल मुख्यमंत्री मिलेगा, लेकिन जो गलत करेगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। इनकी जो घोषणा, इनका जो घोषणा पत्र है उसे अमल में ये कैसे लाएं, इस दिशा में छत्तीसगढ़ सरकार जल्द से जल्द प्रयास करेगी। कैमरा पर्सन दुर्गेश साहू के साथ ज्ञानेंद्र तिवारी, ABP News, रायपुर।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।